नमस्कार सफागत है आपका जन्मत की पुकार में दिल्ली में मिल्वटी मसाले बनाने वाले दो कारखानों का हुआ भांडा फोर दिल्ली पुलिस की अपराद शाखा ने बाहरी उत्तर जुलाक शेतर में चल रही दो मिलावटी मसाले बनाने वाली फैक्टरियों का भाणा फोर किया है इस दोरान 25 टन नकली जुरा और काली मिर्श के साथ साथ मिलावटी मसाले बनाने के लिए रखे गए लगबग 44 टन कच्चे माल को भी जब तक किया गया फैक्टरि के मालिक भगेश कुप्ता को गरफतार कर लिया गया इस संबंध में अपराध शाका दिल्ले में मामला दर्श कर आगे की जांच शुरू की गई केंद्रे रिंज अपराध शाका के HC राजप्रकाश को बाहरी उत्तर जलाक शेत्र में चल रही मिलावटी मसाले बनाने वाली फ्रेक्टरियों के बारे में गुप्त सुचना मिली थी इस सुचना को मानों खुफिया और साथी तक्निकी निगरानी के माध्यम से विकसित किय गया था इसके अनुसार ACP पंकच अरोडा की देखरेक में DCP अंकित सिही द्वारा इंस्पेक्टर सुनिल कुमार के नित्रत्व में एक टीम गठित की गई जिसमें SI पंकच कुमार, ASI दिनेश कुमार, ASI भोलेनात, HC पुश्पदाश, HC मुकेश कुमार, HC राजप्रकाश, HC संदीप, HC हरिंदर, HC दिरेंद्र, HC गौतम, महिला कॉंस्टेबल अदिती, महिला कॉंस्टेबल वरशा और विधी शामिल थे, एक जाल बिचाया गया और एक टेंपो को जिन्दपुर गाउं दिल्ली में खसरा, सिद एक गोदाम के सामने रोक लिया गया, इसमें 25 बैग पाये गए, जिसमें टेंपो में परिवहन किये जा रहे, जीरे और काली मिर्च के माल का मालिक बताने वाला भगेश गुपता टेंपो में बैठा था, इसके बाद भगेश गुपता से पूछताच की गई, उसने स्विकार किया कि उक्त बीजो की खेप पूरी तरह से जोटी है और वह उसे बाजार में पहुंचाने जा रहा था, इसके बाद भगेश गुपता के कहने पर एक गुदाम का भांडा पोड किया गया, जहां बड़ी मात्रा में नकली जीरा, काले मिर्च के बीच और अन्य कच्चे माल और मसाले को भी बरामत किया गया, दिली सरक चेनों को भी जब्त कर लिया गया, तथियों और परिस्तियों के आधार पर अपराद शाका दिली में मामला दर्ज किया गया और आरोपी को इस मामले में गिरफतार किया लिया गया है, आरोपी को पुलिस सिरासत में ले चुकी है और मामले की आगे की जाच जारी है, अगर